परेशान कामवाली बाई एक दिन अचानक कामवाली बाई रानी को पता नहीं क्या हो जाता है कि हमेशा बकबक करने वाली रानी अचानक चुप-चुप काम करने लगती है और काम में गलतियां भी बहुत करती है अरेई का बार-बार काम करते करते अलप विराम लगा रही हो जल्दी से काम का पूर्ण विराम लगाओ न हमार मतलब निपता होई काम अब हो गया जाडू अब इक काम करो इप्रेस की ये कपड़े अपनी जगा पर रख दो जाके इलो रानी बाई ये धोईवे बरतन तो अपने जगे सेट कर दो न यहां कब तक बड़ा रहेगा बहु ए बहु अरे उजरा ठंडे पानी का बोतलवा तो खीच दे फ्रिज से अभी लाते हैं सासुमा सासुमा इदेखिए हमारी रानी का कमाल प्रेस की ये कपड़े उप फ्रिज में रख दी है का बात कर रही है तू बहु हे भगवान इप का हो रहा है इगर मा ए रानी ए रानी का मर गई तू आ इदर फ्रेस की ये कपड़े फ्रिज में रख के चली गई अरे ऐसे कैसे फ्रिज में आ गए इन कपड़ों में का हाथ पैर लगे है जो अपने आप चल के आ गए बहु तू ले जा जा इको कबाड में रख दे सासुमा ओ सासुमा इदेखा कबड मां बरतन रखे हैं ए राम ए राम ए रानी ए रानी इका है का है इए हमार बेडरूम का कबाड का किचन का रैक है जो बरतन रख दिये ही मा अरे ये इधर कैसे आ गए इके तो पंक निकलाए है ना महरानी साइबा जो उड़कर आ गए होंगे ना हमका तु एक बात बता तेरा दिमाग ठिकाने पर है के नहीं एक भी चीज ठिकाने पर नहीं रख रही है तू ऐसा काम करेगी जा जा तु जा आज के दिन छुट्टी मार ले जा मेरे को मेरे घर को कबार खाना नहीं बनाना है रानी तु जा जा हम अपने आप कर लेंगे अपना काम ओड़ी बाबा खौप शे एक ही काम करता है एलो आलू हम छील दिया है इसको फोराई करके शौप जी बना देना और ये रोश्गुल्ला हम फ्रीच से निकाल के रखा है बहुत ठंडा है नोमल हो जाए तो अपने चोटर जी शाहब को दे देना तुम्हारे चोटर जी शाहब भी कमाल के है बोले कि अभी के अभी रोश्गुला लेकर आ आओ, लाओ-लाओ, हॉम को दो वो रोश्गुल्ला अवरी पापा, ये क्या किया तुम? आलू का जगह पर रोश्खुला को फ्राय कर दिया रानी, तुम्हारा दिमाझ ख़़ाब हो गया है क्या आलू की जगा पे रोजगुला को शब्जी बनाता है जा जा तू अभी के अभी बाजार से अपने शाप के वास्टे रोजगुला लेकर आ और सोफेद रोजगुला इलाना उसकी जगा पे सोफेद अंडे मत ले आना अरे क्या हुआ रानी कुछ परेशान लग रही है ना कोई बात ना चीत बस यूँ ही घुमसम चुपचाप है वो दादा जी थोड़ा काम जादा हो गया था इसलिए वो ठक गई है मैं अरे रानी थोड़ा कम काम किया कर और जादा काम करना है तो दो काम के बीच में थोड़ा आराम कर लिया कर बस जब देखो मशीन की तरह लगी रहती है अरे मशीन को भी फैचरी में आराम दिया जाता है अब इससे क्या हो गया अयो पताने क्या हो गया रानी को आम उसको चाय का बरतन दोने को बोला तो वो चाय का केतली कपले चन्नी दोने का बदले चाय का बरतन मतलब चाय पत्ती और शक्कर का डबा दो के चला गया जी ओ, अरे, हमार यहां का तो हाल ही ना पूछो, प्रेस के कपड़े फ्रिज मा रख दिये और धोए बरतन कबाड मा कुड़ी बाबा, हमारा कीचन में आलू का शौपची के बदले रोश्गुला का शौपची बना दिया मेरे घर की तो ना बात ही मत बूछो, मैंने उसको थोड़ा ढोकला चकने को बोला, तो वो तो पूरी तपिली का ही ढोकला खा गई, मैंने इतनी मेहनस से बनाया था, मेरे को तो खाने को यह नहीं मिला, बाहुत दिनों से वो ऐसा गड़ बर कर रही है, पर सोमज नहीं आता, वो ऐसा क्यूं कर रहा है? कहीं आशा तो नहीं कि उसको किधर और काम मिल गया हो तो वो आइसे नाटक कर रही हो ताकि होम उसको निकाल दे और वो बड़ा काम जोइन कर ले हाँ हाँ होम को भी थोड़ा थोड़ा ऐसे ही लग रहा है करिए कि आज चुपचापने उसके घर जाकर पता करते हैं अरे यह तो रानी के रोने की आवाज हाए पर यह रो क्यूं रही है मेरी तो समझ में नहीं आता है देवा यह तुमारी तबियात इतनी खराब हो गए लिए डॉक्टर ने तुमारे इलाज के खर्चे के लिए पचाशाचार बता है पचाशाचार तो मेरे दो साल की पगर भी नहीं है इतना पैसा किदर से आए घर देवा मुहले में किसे से मांग के देखना इस नहीं मांग सकती ना बाबा मैं पर क्यों बहुत बार मौला वाला से पैसे मैं लेती हूं जोटी चोटी जरूरत के लिए और और कोई भी तब काम आता है जब उसके सामने चोटी चोटी जरूरत के लिए हाथ ना फैलाओ वरना वो लोग सोचते हैं कि छोटी मुटी मदद कर देते हैं इसलिए मैं जूट बोलके बड़ी रकम लेना चाहती हूँ अब क्या होगा हमारा क्या होगा ए रानी तब तो तुम हम लोगन का पहचानी नहीं में सब आप लोग इधर मेरा जैसे गरिप के घर पे ओड़ी बाबा जोब टूम हमारा घर पे काम करके हमारा मौदद करता है तो क्या होम तुम्हारा घर पे मुसीबत में मौदद नहीं करेगा क्या हाँ रानी तुमने सोचा भी कैसे कि हम सोचेंगे कि तु हमसे जूट बोलक पैसे लेना चाहती है और लेना भी चाहता था तो क्या तुम अमारी बाई नहीं अमारे घर का मेंबर है जी अमारे मौले का सदस्य है क्या तुमारा इतना भी हक नहीं बनता है और का अगर हमार रहते ए राजा भाव को कुछ हो जाता तो हमका कभी खुद को माफ कर सकते थे मेरे को पता नहीं था मेम साब क्या आप लोग मेरी इतने बड़ी मदद करेंगे अरे बड़ी मदद की धर मैं पचास हजार थोड़ी ना दूँगी पर इनके लिए तो पचास हजार चाहिए हाज तो बड़ी मैं दस हजार दूँगी न बाकी दस दस तो ये चारों देंगी तो हो जाएगा ना पचास हजार अरे अमारे पर बोज भी नहीं आएगा और तेरा बोज भी कम हो जाएगा आज एक बात मेरी समझ में आ गई है मेम साब लोग हाँ इनसान को अपनी हर प्रॉबलम अपने से जुड़े लोगों को बतानी चाहिए अगर दिल के सच्चे हो तो वो हमारी मदद जरूर करते हैं हाँ ये है अचब मोहले का मेडिकल स्टोर जिसे चलाते हैं यहां रहने वाले सोमनाथ चेटर जी अब इन्होंने अपने इस मेडिकल स्टोर पर एक नया नौकर रखा है अपनी आदत के मुताबिक वो दवाले ने आए मरीज के प्रिस्क्रिप्शन का जेरॉक्स कर रहे है आरे बाबा इसारा टेबलेट्स और सिरप एक्सपाईरी है इसको मेडिकल बंद करने के बाद जाटे जाटे फेक देना मुझे आम गार जाता है जी साहब भाई ये दवा देना ज़रा जल्दी अरे ये ही टेबलेट्स तो चाहिए मुझे कितने की है भाप रहे धाईसो रुपए की भाई मेरे पास तो सिर्फ दूस रुपए है दे लो और ये दवा दे दो अरे लेकन देखो मना मत करना मेरे पास सिर्फ ये दूस रुपए ही है लो रख लो अरे लेकन खमाल है बात हैं नहीं सुन रहा था एक्सपायरी दवा ले गया अरे ऐसा तो फैंकना था उसके दो सो रुपए दे गया क्या करूँ ला यह दो सो रुपए हम रख लेता है अगर ऐसे ही रोज दो चार सो रुपए की एक्सपायरी देट पर प्राइस ट्राइक जिपका देता हूँ एक्सपायरी डेट दिखेगी ही नहीं और मैं इसे बेच दिया करूँगा एक्सपायरी बाबा आगया टूम और क्या कर रहा था सफाई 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 साहब जी बैरी गोड वो खर राद को जो एक्सपायरी दवा दिया था वो कहा है आपने फैंकने को कहा था ना साहब जी तो फैंक दी अरे इसलिए तो पुछा भूल तो नहीं गया अरे चाटर जी दादा ये दवा मिलेगी क्या हाँ हाँ मिलेगा तू नहीं मिलेगा मेडिकल स्टोर दवा के लिए ही तो खोला है लो ये दवा लाओ तब तक हम इसका जिरोक्ष मार लेता है जी साहब जी अरे ये तो बहुत मेहंगी दवा है बारा सो रुपए की कल साहब जी ने जो दवा दी थी उसमें ये भी थी बारा सो रुपए एक ही बार में कमाने का ये अच्छा मौका है चुब क्या आप दवा इसे थमा देता हूं अरे एक सस्ती वाली नई भी दे देता हूं साहब जी के हिसाब के लिए ये लो आपकी दवा सोला सा रुपए हुआ सब करेक्ट है ना अरे हाँ हाँ सब करेक्ट है हम तो एक्सपाइरी दवा रखते ही नहीं सब फेंक देते हैं क्यों साहब जी हाँ हाँ अभी कॉलरात को ही तो हम इसको काफी एक्सपाइरी दवा फेकने को दिया था अरे एक्सपाइरी की बात नहीं है वो तो मुझे आप पर भरोसा है मेरा मतलब दवा बराबर दी है न या डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा ना जरूरत नहीं अब ये काफी होशियार हो गया है भाई ठीक से पड़कर दवा दी ना बिल्कुल साहिब जी अब सिरफ के 400 रुपे डालता हूँ साहिब जी के गल्ले में और 1200 रुपे डालता हूँ अपनी जेब में धीरे धीरे इस एक्स्ट्रा इंकम से उसकी गरिंदी की हालत दिन बदिन सुधरती जाते हैं नए कपड़े और नए जूते आ जाते हैं ये देख एक दिन चैटर जी साहब भी उससे पूझ ही लेते हैं क्या हाँ बंधू आजकल हर दो तीन दिन में नया नया कपड़ा जूता लेते हो बाच क्या है कुछ नहीं साप जी हमारे यहां शादियों में कपड़े जूते देने का रिवाज है तो लेकिन तुम तो कई महिना से कोई शादी में नहीं गया घर फिर ये कपड़ा जूता मैं नहीं गया पर मेरे बीवी बच्चे गए थे न तो उनके हाथ से मेरे लिए कपड़े जूते भिजवा दिये हो अच्छा तभी आजकल तुम नया नया कपड़ा पहन कर आता है जी सा कर रहा है एक तीन अचानक महुल्ले का एक बच्चा राजेश खन्ना मेडिकल स्टोर में आकर नौकर से कहता है अंकल जी मेरे स्कूल फ्रेंड को न एक प्रोब्लम होगी है जरा आप चल्दी से दवा दे दो प्लीज इस दवा के एक्सपारी टेट तो मैंने आज ही टेट लगाया था पुरे 600 रुपे की दवा है ये लो 600 रुपे राजेश 600 रुपे देकर दवा लेकर चला जाता है यहां नौकर एक दो और कस्टमर्स को एक्सपारी दवा बेचकर अपनी जेब भरता है तभी चैटर जी साहब पहुंच जाते हैं और बांधू सौब ठीक है ना जी साहब जी हलो शंभू के पापा अमारे बेटे की तब्यद बहुत खराब हो गई है उसे सिटी होस्पिटल में अड़्मिट किया है आप प्लीज जल्दी आजाएए मुझे तो बहुत डर लग रहा है जल्दी आजाएए आप किया हुआ? किसका फोन था? मेरी बीवी का साब जी मेरे बेटे की तब्यद अचानक खराब हो गई सिटी होस्पिटल में अड़्मिट किया है हाँ तो चलो जल्दी जल्दी अरे बच्चे के मामले में देर नहीं करना चाहिए बिचारा डरा हुआ सोमनात के साथ जैसे ही होस्पिटल पहुचता है तो देखता है कि वहां उसकी बीवी डॉक्टर के सामने हाथ चोड़े खड़ी कह रही है बचा लीजिए डॉक्टर साहब मेरे बच्चे को बचा लीजिए मेरा एक ही बेटा है हाँ डॉक्टर साहिब कई मन्नतों के बाद छादी के दस साल बाद बच्चा हुआ है देखे हम कोशिश कर रहे हैं केस थोड़ा कॉंप्लिकेटिट हो गया है बट स्टिल ट्राइंग तादा जी आप इधर अहां ये अपने खन्ना साहिब का बेटा है ना राजेश खन्ना इसके दोस्त की तबियत बुरी तरह से खराब हो गई तो इसके साथ मैं भी देखने आ गया अरे तुम तो वही हो ना जो घंटों पहले मैडिकल स्टोर से दवा ले गये थे अंकल जी आप इने तो दी थी और वो मैं अपने इसी दोस्त के लिए तो लाया था क्या डॉक्टर साहिब डॉक्टर साहिब बचा लिजे मेरे एक लोते बच्चे को उसकी यह हालत एक्सपाइरी दवा खाने से हुई है तुम्हें कैसे पता वो एक्सपाइरी दवा मैंने ही उसे दी थी तुम्हारे पास इतनी एक्सपाइरी डेट की दवा आई कहां से यह साहिब जो एक्सपाइरी दवा मुझे देते हैं मैं फैकने की बजाए उसके एक्सपाइरी डेट पर प्राइस टेक लगा कर बेच देत आप ले जाएए इसको यहां से हाँ, इसने चैटर जी का ही नहीं हमारे पूरे महले का पूरे देश की जनता का विश्वास तोड़ा है तुम्हें माफ नहीं किया जा सकता दवा नहीं, तुम जहर वेचा करते थे, जहर समझ गया दादा जी आज मुझे सबक मिला है कि ज्यादा लालच और बैमानी कभी-कभी हमारे अपनों की भी जान ले सकती है